तो भैया इतनी दूर जब आए हैं तो एक चीज़ और भी दिखा देते हैं आपको। तो हम लोग कहाँ पे आए हैं गेस कीजिए, बगल ही में है एकदम, लखनऊ वाले पहचान गए होंगे। तो हम लोग आए हैं भैया clock tower, जिसको क्या कहते हैं, घंटा घर। घंटा घर ये जो है इसके पीछे भी एक हिस्ट्री है। हर चीज़ के पीछे देखिए एक हिस्ट्री होती है, तो इसके पीछे भी एक हिस्ट्री है, वो मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले आप ये जान लीजिए कि ये one of the biggest clock tower है इंडिया में। देखिए कॉलम क्या होता है कि जो ये स्तंभ होता है, स्तंभ, ठीक है, ये एक पे एक चीज़ पे टिका होता है, मतलब उसके नीचे वाले भाग पे टिका होता है, जो मतलब जो पूरा भार जो जाता है वो ज़मीन पे जाता है, ज़मीन की तरफ पूरा भार जाता है, इसलिए इसे कॉलम या पिलर कहा जाता है। तो इसी टाइप के ऊपर ये बेस्ड है। अब ये जो आप clock tower देख रहे हैं इसकी जो हाइट है वो है दो सौ उन्नीस फीट। अगर आप मीटर में तब्दील करेंगे तो वो होगा सड़सठ मीटर। तो सड़सठ मीटर ऊंचा ये clock tower है। तो ये जो बेसिकली clock tower है वो बनाया गया था सेलिब्रेट करने के लिए for the arrival of first lieutenant governor Sir George Cooper. वो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे फर्स्ट, किसके? यूनाइटेड अवध प्रांत के फर्स्ट गवर्नर थे। तो इस clock tower के पीछे एक किस्सा है, वो मैं आपको बताता हूँ। तो दो हज़ार दस में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने डिसाइड किया कि इसकी जो क्लॉक है उसको रिप्लेस कर देना चाहिए। लेकिन दो समैरिटन, समैरिटन का अर्थ है यहाँ पे आप ऐसे कह सकते हैं चैरिटेबल पर्सन, दो चैरिटेबल पर्सन थे, कैप्टन परितोष चौहान और अखिलेश अग्रवाल। उनने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को अप्रोच किया कि इसकी जो क्लॉक है वो नहीं बदली जानी चाहिए और इलेक्ट्रॉनिक क्लॉक से इसको रिप्लेस नहीं करना चाहिए, जैसी है वैसे ही रिपेयर कर देना चाहिए। तो दो हज़ार दस में इसकी वर्किंग स्टार्ट हुई, इसको बेसिकली रिपेयर करने की इसकी वर्किंग स्टार्ट हुई और सितंबर दो हज़ार ग्यारह में सत्ताईस साल बाद सत्ताईस साल बाद ये क्लॉक दोबारा चलने लगी। तो ये एक बहुत ही अच्छा किस्सा है कि अपनी पुरानी धरोहर जो होती है, पुराना जो मॉन्यूमेंट होता है उसको रिटेन करके रखना। तो उन दोनों पर्सन को, चैरिटेबल पर्सन को मेरा सलाम है।
तो ये एक पार्ट था जो पिछली वाली वीडियो से रह गया था, तो मैंने सोचा कि आज अपलोड कर दूं। तो ये कंटिन्यूड पार्ट है जो मैं रूमी दरवाज़ा के पास गया था और ये घंटा घर का है, clock tower का है। तो होप आपको अच्छी लगी होगी वीडियो। अगर अच्छी लगी आपको वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा इस वीडियो को। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो भैया सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और वो बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो जो नेक्स्ट वीडियो है वो बहुत ही अमेजिंग होने वाली है, बहुत ही एक्साइटिंग होने वाली है, उसमें बहुत चीज़ें मुझे एक्सप्लोर करनी है। तो stay tuned for the next video. This is Tushar Bisht signing off.